जिन भक्तों के परचानी बन पा रहे हैं ऐसे बहुत से भक्त हैं जो दद्दस 11-11 दरबार जा चुके एक-एक साल से बागे सुर्धाम जा रहे हैं इतने कैंसे भक्त हैं जरहां तो ठाओ ठेचे माएं से कौन-कौन जा रहा है कि अच्छा कि अजितने भी पधारे हम एक नियम बता देते हैं फिर दर्बार सुरू करें जिनके परचानी बन पा रहे हैं वो मन में राम नाम का जब करें बागे सुर्धाम की एक बार जाकर अरजी लगा दें एक उपाय सुनो घर में बीमारी बनी रोग बाधा है लगातार दबाईयां चल नहीं दबा काम नहीं कर रही बहुत उपद्रव मचा है बहुत लो रहे हो सुनो ध्यान से बागे सुर्धाम का एक बार नारियल बांदेना नहीं पहुंच पार तो घर पर बांध लेना पांच आहूती आहूती यानि हवन आप प्रती दिन सन्यासी बाबा के नाम से देना ओम सन्यासी देवाए नमः स्वाहा ओम सन्यासी देवाए नमः इस मंत्र की पांच आहूती देना एक कटोरी में गंगा जल रखना एक चौपाई हम तुम्हें सन्यासी बाबा की दी हुई बता देते हैं नोट कर लो अचूक चौपाई है सब लोग गाते हैं नमान चाली सामें पर इसका प्रियोग नहीं जानते हैं नारियल बांदो पांच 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 आहूती सन्यासी बाबा के नाम की देदो कटोरी में गंगा जल रखलो चौपाई नोट करो नास रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत आप लोग बोलो इस चौपाई का एक सो आठ बार जाप करके गंगा जल में फूंक लगाकर रोगी को पिलाना प्रारंब कर देना एक कई स्पेस हिवागे सुर्धाम की कर लेना धीरे धीरे रोग में आराम लगने लगेगा पर दबा भी बंद नहीं करने हैं दुआ और दबा दोनों चलाओ हम बहुत अंद विस्वास वाले आदमी नहीं है हम जो भी कहते हैं मूँ पर कहते हैं सीधा तात पर हैं दुआ और दबा दोनों चलाओ अब आप कहोगे गुरुजी घर में हमारी बीमारी नहीं है पर काम स पांच आहूती पुर्तिदिन बाला जी के नाम की ओम बागे शुराय नमस्वाहा इस मंत्र की देना एक चौपाई और हम किसकंदा कांड की बता देते हैं आपको सिद्ध अभी मंत्र चौपाई है किसकंदा कांड की चौपाई नोट करिए सब के मुँपर है कावन सुकाज कठिन जग माही जो नहीं हो ही तात तुम आप लोग बोलिए इस चौपाई का एक सो आठ बार पाठ करना प्रारंब कर दो जाव आसिरवाद है आपके काम सफल होने लगेंगे इस उपाई को जिनके परचा नहीं बन पा रहा है उनको करना है हाँ अब आगए लेन पर बेटा तुम राम नाम का जब करना है पेशी करना है